दिल्ली की मुख्य मंतरी आतीशी आमाद्मी पार्टी के रास्ट्य संयोजग अर्विंद केजरिवाल और आप नेता मनीश सी सोधिया ने दिल्ली विश्व विद्याले की सड़की इस्तिथी का निरिक्षण किया जिसके दौरान आमादमी पार्टी के रास्चे सेयोजग अर्विंद केजरीवाल ने कहा मैं दिल्ली के लोगों से कहना चाता हूँ कि चिंता ना करें मैं आ गया हूँ और हम सभी लंबित काम शुरू करेंगे अब भी हम दिल्ली विश्वे द्याले में खड़े हैं यहां की सडक तूटी हुई है मैंने मुख्य मंतरी आतीशी से बात की है इसे तुरंट ठीक किया जाएगा दिल्ली की अन्य सडकों की भी मरमत की जाएगी आगे क्या कुछ कहा अर्विंद केजरीवाल ने आईए सुनवाते हैं दो चार दिन पहले मैं इनके बड़े नेता से मिला हुआ उनके नेता से मैंने प्रशना हुआ उन्हों ने जो जवाब दिया वो सुनके में भोचक्का रह गया मैंने उन से बोचा मुझे गिरफतार करके आपको क्या फायदा हुआ तो कहते हैं कि दिल्ली सरकार तो दीरेल होई गई दिल्ली तो ठप होई गई मुझे उनका जवाब सुनके बहुत दुख हुआ और बहुत शौक लगा कि क्या मुझे गिरफतार करने का उनका मकसद दिल्ली को ठप करना था क्या मुझे गिरफतार करने का मकसद उनका दिल्ली सरकार को डिरेल करना था क्या मुझे गिरफतार करने का उनका मकसद दिल्ली के लोगों को तकलीफ पहुचाना मुश्किलें पैदा करना था दिल्ली के के लिए मैं दिल्ली के लोगों को कहना चाहता हूं कि मैं अब आ गया हूं वो चिंता ना करें जितने रुकेवे काम थे वो दुबारा शुरू होंगे जितने उनकी समस्याएं उन समस्याओं को ठीक किया जाएगा अभी हम लोग सब लोग डियू में खड़े हैं और डियू की यह सड़क जो है यह अभी हम जो देख रहे हैं यहां पर पानी की पाइपलाइन डली है जिसकी वजह से सड़क तूट गई है यह सड़क काफी इस्तेवाल की जाती है तो मैंने आतीशी जी जो सीमें उनसे बात की तो इस सड़क को अब तुरंत रिपेर करवाया जाएगा और जल्दी सड़क को ठीक करवाया जाएगा और भी जितनी सड़कें दिल्ली की उनके ऊपर भी हम लोग मुएना करेंगे और उनका भी हम रिपेर का काम शुरू करें मैंने जैसे बताया कि इन लोगों का मकसद ही ये था कि दिल्ली का काम ठब करके आम आदमी पार्टी की सरकार को बदनाम करना लेकिन हम दिल्ली के लोगों के काम रुकने नहीं देंगे अब मैं आ गया हूँ जेल से बाहर जितने रुकेवे काम है वो सारे काम दुबारा चल झाल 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 झाल